इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ, जो कि अपनी सियासी पारी की शुरुआत करने जा रहे हैं। छिंदवाड़ा लोकसभा सीट से 40 सालों के बाद एक नया चेहरा सामने है, लेकिन छिंदवाड़ा के लिए ये नया नहीं है, भले ही भारतीय राजनीति के लिए नया हो। नकुलनाथ इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बातचीत करने के लिए। नकुलनाथ, कैसे आप लेते हैं 40 सालों तक छिंदवाड़ा मॉडल जो आपके पिताजी ने बनाया, अब वो विरासत आपके हाथों में आ रही है, कितनी बड़ी चुनौती रहेगी इसे कायम रख पाना या फिर इसे और आगे ले जा पाना?
बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि जब मेरी बात सामने आती है तो मेरी तुलना कमलनाथ जी के साथ होती है और कमलनाथ जी ने आपने देखा है कितना विकास किया है, तो हमेशा मेरी तुलना कमलनाथ जी के साथ की जाएगी। और मैं मानता हूँ ये बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि उनका 40 साल का एक्सपीरियंस है, मुझे केवल 40 दिन हुए हैं।
लेकिन जब कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बने थे, ये लगभग तय हो गया था कि आपको यहाँ से लोकसभा की टिकट मिल सकती है। आपने जनता के बीच जाना भी शुरू कर दिया था। जब आप जाते थे लोगों से मिलने के लिए, हालाँकि पर्दे के पीछे आप काफ़ी वक्त से सक्रिय हैं छिंदवाड़ा में, लेकिन मुख्यमंत्री बनने के बाद कमलनाथ जी के आप जब जनता के बीच गए, किस तरीके से कनेक्ट किया? क्योंकि वो उनके लिए कमलनाथ एक ऐसी शख्सियत हो चुकी है छिंदवाड़ा की जनता के लिए जो उनसे कनेक्ट करती है। जब कभी वो दिल्ली जाए छिंदवाड़ा की जनता या कमलनाथ यहाँ आते हैं तो उनसे मिलने के लिए लोग आते हैं। नकुलनाथ बतौर एक इंडिविजुअल उस जनता से कैसे कनेक्ट हुए?
देखिए, मुझे अपना परिचय देने की कोई आवश्यकता नहीं थी। मैं पिछले 20 साल से यहाँ लगातार आ रहा हूँ, चुनाव प्रचार कर रहा हूँ। यहाँ अगर मैं जाता हूँ तो लोग मुझे पहचानते हैं, तो मैं छिंदवाड़ा के लिए कोई नया चेहरा नहीं हूँ। और मुझे छिंदवाड़ा की जनता से बहुत प्यार और आशीर्वाद हमेशा मिला है और मुझे पूरी उम्मीद है इस बार भी मिलेगा।
छिंदवाड़ा में खासतौर से अगर हम देखें तो जो काम किए गए हैं पीछे 40 सालों में, एक आदिवासी बेल्ट को पूरी तरीके से स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग सेंटर के रूप में यहाँ पे विकसित किया गया है। नकुलनाथ, क्योंकि आप युवा भी एक हैं, प्रत्याशी रहेंगे, तो क्या आपके सामने चुनौतियाँ रहेंगी कि इस स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स जो हैं या फिर युवाओं को रोज़गार देने के जो तमाम साधन हैं उसको लेकर के आपके का नज़रिया रहेगा, क्या प्राथमिकताएँ रहेंगी?
देखिए, मेरी सबसे पहली प्राथमिकता ये रहेगी रोज़गार की, क्योंकि आज हमारा जो नौजवान है, भटकता नौजवान, वो सबसे ज़्यादा परेशान है। ये मोदी जी ने बात कही थी दो करोड़ नौजवानों को रो, रोज़गार देंगे हर साल, लेकिन ऐसा कुछ नहीं दिखता यहाँ। आपने स्किल डेवलपमेंट की बात की थी, मोदी जी ने तो चार साल पहले ये नारा लगाया था, skill India make in India. यहाँ स्किल डेवलपमेंट सेंटर पंद्रह साल पहले खुल गए। तो मेरी सबसे बड़ी चुनौती ये रहेगी कि हमारे युवाओं को रोज़गार मिले।
युवाओं को रोज़गार के अलावा अगर हम बात करें, आपने मोदी जी का जिक्र किया, पंद्रह लाख रुपए खाते में डालने की बात कही गई थी 2014 के लोकसभा चुनाव में। 2019 का लोकसभा चुनाव आता है, Congress कहती है बहत्तर हज़ार रुपये साल के डालेगी। आप भी उसी लाइन पे चल रहे हैं जिस लाइन पे पिछली सरकारें चली।
देखिए, मोदी जी ने पंद्रह लाख की बात की थी, हम बहत्तर हज़ार की बात कर रहे हैं। आप बताइए, पंद्रह लाख संभव है या बहत्तर हज़ार संभव है? सीधी बात है।
तो आपको लगता है कि ये जो बहत्तर हज़ार रुपये साल देने की बात है, ये एक Congress के लिए एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट इस बार के चुनाव में साबित होने जा रहा है?
बिल्कुल होगा, क्योंकि जो हम कहते हैं हम करके दिखाते हैं। हम हवा में बात नहीं करते। हम दो करोड़ नौजवानों को रोज़गार देने की बात नहीं करते, हम बाईस लाख नौजवानों को रोज़गार देने की बात करते हैं। दो करोड़ साल के नहीं करते। हम पंद्रह लाख की बात नहीं करते, हम बहत्तर हज़ार की बात करते हैं। छिंदवाड़ा के जो Congress के कार्यकर्ता हैं और छिंदवाड़ा की जनता है, उनकी मांग थी कि मैं यहाँ से लोकसभा का चुनाव लड़ूं। और मैं लगातार आ रहा था यहाँ की जनता का आभार प्रकट करने, और ये मांग उठी। फिर मैंने चर्चा की कमलनाथ जी से और फिर डिसीजन लिया गया।
नकुलनाथ के सबसे बड़े आइडल कौन है?
मेरे पिताजी।
क्यों, क्या चीज़ उनकी ऐसी अच्छी लगी आपको जो कि आप उससे लेकर के राजनीति में उतर रहे हैं?
ये आपके सामने बदलता बढ़ता छिंदवाड़ा आपके सामने है, इसलिए तो वो मेरे आइडल है।
आपने एक बार चर्चा के दौरान कहा था कि उनका काम करने का तरीका बिल्कुल अलग होता है और बाहर भी अगर देखा तो विरोधी भी ये मानते हैं कि कमलनाथ एक नेता की तरह नहीं, एक ऐसे व्यक्ति के तौर पे काम करते हैं कि पहले तय हो जाता है, उन्हें तय होता है कि क्या करना है और एक समय सीमा के अंदर वो काम उन्हें करने के लिए कहा जाता है। क्या ये सच है?
बिल्कुल सच है, वो टारगेट सेट करते हैं, उसके बाद रणनीति बनती है।
मतलब वो समय सीमा के अंदर काम करना होता है। आपके साथ भी कभी ऐसा होगा, उन्होंने आपको बोला होगा, वो चीज़ आपको करके देनी पड़ी होगी?
अभी आपके सामने मैं खड़ा हुआ हूँ, उन्होंने कहा है कि छिंदवाड़ा के लोग तुमको चाहते हैं, अब तुम जाके अपने आप को साबित करो।
आपका नाम Congress ने अभी घोषित कर दिया है लोकसभा प्रत्याशी के तौर पे। <clears throat> जनता के बीच आप जब जा रहे हैं तो अब और किन चीज़ों को लेकर के जा रहे हैं, क्योंकि 40 सालों का अनुभव आपके पिताजी का यहाँ का है, लेकिन इसके अलावा नकुलनाथ को छिंदवाड़ा की जनता वोट क्यों दे?
क्यों दे? क्योंकि मैं एक नौजवान हूँ। यहाँ साठ पैंसठ प्रतिशत वोटर अठारह और पैंतीस साल के उम्र में है, यानी कि वो नौजवान है। एक तो मैं नौजवान हूँ इसलिए, दूसरा मेरी सोच उनसे मिलती है। पैंसठ प्रतिशत वोटर के साथ मेरी सोच और उनकी सोच एक सोच है, इसलिए।
एक सवाल ये रहेगा कि जैसे ही आपका नाम हुआ और भी Congress की जो दूसरी सूची आई है उसमें कुछ ऐसे नेताओं का नाम था, नेता पुत्र जो है, bjp का साफ तौर पर आरोप है कि Congress जो है वंशवाद की परिपाटी से बाहर निकल नहीं पा रही है।
आप मानते हैं कि हम लोकतंत्र में मानते हैं ना, तो जनता को फैसला करने दीजिए। मुझे ये समझ में नहीं आता, भाजपा के पेट में क्यों दर्द होता है और मीडिया वालों के सर में दर्द क्यों होता है? जनता आखिर डिसाइड करेगी, निर्णय लेगी, फैसला करेगी, जनता पे छोड़ दीजिए। और bjp क्यों वंशवाद और इस चीज़ की बात करती है? उनके मुख्यमंत्री राजस्थान के उनके बेटे सांसद हैं, उनके गृह मंत्री के बेटे एमएलए हैं, तो वंशवाद वो क्यों उठाते हैं?
एक आखिरी सवाल बस नकुलनाथ आपसे रहेगा कि अब जब आप जनता के बीच जा ही रहे हैं तो नकुलनाथ बाकायदा उन किन चीज़ों को लेकर के पांच प्राथमिकताएं अगर हम देखी जाए छिंदवाड़ा की, क्योंकि स्किल डेवलपमेंट सेंटर आपके पिताजी ने यहाँ पे काफ़ी खोले, युवाओं को रोजगार, खास आदिवासी जो युवा थे, नकुलनाथ के सामने प्राथमिकता अब यहाँ से छिंदवाड़ा को आगे किस तरीके से ले जाना है, क्या रहेगी?
देखिए, सबसे पहले तो मैं इस चुनाव में उतर रहा हूँ एक नारा लेके, किसानों के फसलों को सही दाम और नौजवानों के हाथों को काम, ये मेरा नारा है। दूसरी बात, अब छिंदवाड़ा में मेडिकल कॉलेज खुल गया है, मेरी प्राथमिकता ये भी होगी कि छिंदवाड़ा एक मेडिकल हब बने।
एजुकेशन हब तो छिंदवाड़ा पहले से है ही और मेडिकल हब की अब आप बात कर रहे हैं, लेकिन bjp जो है वो लगातार ये कह रही है कि Congress का जो पुराना कार्यकाल रहा है मध्य प्रदेश में 2003 से 2003 तक का, उसको वो टारगेट करने जा रही है, तो इससे कैसे पार कर पाएंगे?
मैं नहीं मानता ये कोई बड़ी चुनौती है, ये आपके सामने बढ़ता बदलता छिंदवाड़ा है, मैं नहीं इस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहता हूँ।
छिंदवाड़ा मॉडल इस बार मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा था जिसे Congress लेकर के उतरी थी। क्या लोकसभा चुनाव में मध्य प्रदेश की 29 सीटों पे भी छिंदवाड़ा का विकास मॉडल जो है, क्योंकि एक बड़ी लोकसभा सीट है और देश की सबसे हाई प्रोफाइल सीट अब ये हो गई है, क्योंकि एक तरफ आप लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, दूसरी तरफ इसी सीट से आपके पिताजी विधानसभा का चुनाव लड़ने जा रहे हैं, तो छिंदवाड़ा का जो मॉडल है उसे लेकर के क्या Congress सभी लोकसभा में जाएगी?
बिल्कुल जाएगी, क्योंकि विधानसभा में छिंदवाड़ा मॉडल को लेकर हम चुनाव में उतरे थे और हम विजय बने, तो मेरा मानना यह है कि लोकसभा में भी इसका इफेक्ट रहेगा।
आपके पिताजी को जब भी देखते हैं कुर्ते पजामे में हम देखते हैं, नकुलनाथ को कब हम देखेंगे जीन्स और टी शर्ट इनसे होता है?
बहुत जल्द देखेंगे, बहुत जल्द।
कुछ एक निजी सवाल आपसे कि खाने में आपको क्या पसंद है? वैसे अगर हम देखा जाए व्यस्तता बहुत रहेगी, गर्मियों के दिन है, लोकसभा चुनाव में प्रचार बड़ा मुश्किल हो जाता है, ऐसे में कैसे अपने आप को दुरुस्त रखें, क्योंकि आप बताएं प्रचार तो आप करते रहे लेकिन इस बार आप खुद प्रत्याशी हैं।
देखिए, पहले मैं कमलनाथ जी के लिए प्रचार करता था, इसी स्पीड से, इसी जोश से, इसी मेहनत से। अब मैं अपने लिए कर रहा हूँ तो मुझे कोई फ़र्क नहीं दिखता। खाने की बात रही तो मैं आलू के पराठे पसंद करता हूँ।
क्या सीख आपके पिताजी ने आपको दी है राजनीति में आने से पहले, जब आपका टिकट फाइनल हुआ है तो कोई बात जो उन्होंने आपसे ज़रूर कही हो कि बेटा ये ज़रूर करना या ये मत करना?
उन्होंने एक बात कही थी कि कभी झूठ मत बोलना और अगर तुमने कोई वादा किया है उसे निभाना पड़ेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो ये थे छिंदवाड़ा से कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ, जो कि प्रत्याशी हैं लोकसभा चुनाव के लिए Congress की तरफ से और सबसे मजबूत दावेदारों में से एक भी है। कैमरामैन राहुल सेचकर के साथ रवीश पाल सिंह, छिंदवाड़ा, आज तक।
लोकसभा चुनाव की हर खबर जानने देखने के लिए आप देखते रहिए MPतक। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा।